नमस्कार मैं मोंडूराजा एंटी करप्शन इंडिया से स्वागत है आपका दिल्ली के अंदर जो बदमाश है उनके होसले बुलंद है आउटर नौर्थ डिस्टर्क की घटना है जब एक मार्च को कुछ अग्यात वैक्तियों ने आसमाजिक तत्वों ने एक महले एक गली मे एक कह सकते हैं कि तांडफ सा मचा दिया कई लोग आये डंडो से लैस उन्होंने जो गली में गाड़ियां खड़ी थी महले में वो तोड़ी अध्य पत्थर मारे और एक हवाई फायर भी करी ये तमाम जो हादसा घटित हुआ है ये सिसी टीवी फोटेज के अंदर कैद हो जिसके बाद पुलिस हरकत में आई पुलिस को इकतला हुई जिसके बाद पुलिस बल वहां पहुचा और जो वो बदमाज थे जो एक तरह से दंगा के माध्यम से एक मंशा से आये थे वहां से फराह हो गए एक तारीक की एगटना है जिसके बाद पुलिस ने अपनी टीम का गठन किया और उन दंगाईयों को पकड़ने का प्रयास किया है क्या है वो पूरा सिसिटी फोटेज वो आपको हम दिखाते हैं उसके बाद हम इस पर चर्चा करेंगे झी एलिएक का वो आपको हम हम जय करेंगे उसके बाद हम इसे कीताशो पर चत्वीं के न报 देवांने के बाद Ganzाथा म झाले हम इंह करेंगे है करेंगे ईव झाल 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 जैसा कि आपने वीडियो के अंदर झाल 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 झा कि चपेट में पूरा महौला पूरी गली आ गई तो आप देखिए कि किस तरह बेखौफ दिल्ली के अंदर जो बदमाश है वो घूम रहे हैं और यह अपने आप में प्रश्ण भी होता है हाला कि इस घटना के बाद काफी भारी मातर में पुलिस को डिप्लॉइट किया गया लेकिन क्या बदमाशों के अंदर भै नहीं है या डिप्लॉइट भी किया गया तो पुलिस कब तक डिप्लॉइट रहेगी यह अपने आप में बड़ा प्रश्ण है कि पुलिस अदिल्ली के अंदर जो बदमाश है उनके अंदर से पुलिस का जो भै है वो कम होता नजर आ ताकि जिसके बाग मुखुले आम सणको पर इस तरह की घटना को अंजाम दे रहे हैं फिलहाल पुलिस ने जो है वो पाच लोगों को अपनी हिरासत में लिया है वह अन्य जो उसमें आरोपी है जो लोग आये थे दंगा करने उनकी तलाश में पुलिस जुटी है तो आपकी क्या है राय इस सेक्योर्टी और इस सुरक्षा के ऊपर आप हमसे कमेंट द्वारा साजा कर सकते हैं अगली अपडेट के साथ आपके सामने फिर प्रसुत होंगे नमस्कार